बॉलीवोड की मशूर एक्ट्रेस मिनाक्षी शेशादरी ने महत 17 साल की उमर में मिस इंडिया कॉंटेंस जीता था एक्ट्रेस का असली नाम शेशीकला शेशादरी है मिनाक्षी ने साल 1983 में फिल्म पेंटर बाबू से बॉलीवोड में डेब्यू किया था जो की एक फ्लॉक मूवी थी पर उनकी दूसरी ही फिल्म हीरो बहुत बड़ी सूपर हीट मूवी थी मिनाक्षी का नाम बॉलीवोड सिंगर कुमार सानू के साथ भी जुड़ा जाता है कहते हैं कि कुमार सानू की मिनाक्षी से पहली मुलाका जरुम के प्रीमियर के दोरान हुई थी उन्हें देखते ही वो अपना दिल हार बैटे थे मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मिनाक्षी को कुमार सानू के तलाक का करान माना जाता है इसके अलावा डायेक्टर राजकुमार संतोशी को भी मिनाक्षी बहुत पसंद थी राजकुमार संतोशी ने मिनाक्षी के साथ फिल्म घातक में काम किया था इस दोरान वो उनको बहुत पसंद थी एक interview के दोरान राजकुमार संथोशी ने बताया था कि वो मिनाक्षी से प्यार करते थे और उन्हें शादी के लिए प्रबोस भी किया था लेकिन उन्होंने इंकार कर दिया था फिल्म घहतक के बाद मिनाक्षी ने फिल्मी दुनिया को अलविदा कह दिया था और 1995 में मिनाक्षी ने एक इंवस्मेंट बैंकर हरीश महसूर से शादी कर ली थी और अमेरिका के टेकसा शेहर में बस गई इस शादी से इस कपल के दो बच्चे हैं उनकी बेटी का नाम केंदरा और बेटे का नाम जोश है